आप देख रहे हैं दखल न्यूज मद्यप्रदेश के पूर्म पंतिक एलाज जोशी का निदानी क्याने वर्सी वीजेशी ने ता महारास में चल रही है सियासी उठापटक उप्रीन कोड़ ने सभी संबंदित वक्षों को जारी किया नोटिस रहाल मंतिर लेंद मोदी ने की मन की बात राम मंदिर के फैसरे को पूरे देश ने बिल्क फोल कर गड़े लगाया कि नर्वदान में जारी है अवैदु खनन कंप्यूटर बाबा साजुन सब धरने पर वैठे शिवराच पर साधा निशाना और टेबलेट 3D में सामने आया ब्रस्टाचार कमीशन के खेल में अधिकारी कर रहे हैं कड़बड़ियां मद्यप्रदेश के पूर्व मुखमंत्री कैलास जोशी का इंक्यानवे वर्ष की आयू में भूपाल में निजन हो गया कैलास जोशी मद्यप्रदेश के पहले गैर कांग्रेसी मुखमंत्री थे 26 जून 1977 से 17 जनवरी 1978 तक सीम पत पर रहे वे जनसंग के समय से संगठन को मद्यप्रदेश में मजबूत करने के लिए काम करते रहे 1955 में कैलास जोशी पहली बार हाट पिपलिया नगरपाली का अद्धश बने इसके बाद 1962 से निरंतर दिवाज जिले के बागली से विधायक रहे 1951 में वे भारती जनसंग की स्थापना के सदस भी रहे इमर्जनसी के दोरान करीब एक महीने तक कैलास जोशी भूमिकत रहे इस दोरान 28 जुलाई 1975 को उन्हें गरफतार कर लिया गया था जिसके बाद उन्हें 19 महीने तक मेजर बंद रखा गया सीम बंदने के बाद 1978 में स्वास खराब होने की वज़े से उन्होंने मुख मंतरी पस से इस्तिफादे दिया था विभोपाल से सांसद भी रहे और मद्द परदेश के मुद्दों को उन्होंने सांसद में उठाया कैलास जोशी के बेटे दीपक जोशी शिवरास सिंग चौहान की सरकार में मंतरी रहे कैलाज जोशी के निदन से बीजेपी में शोक की लहर है और तमाम राजनीताओं ने जोशी को शद्धा समन अर्पित किये हैं राश्टपती रामनात कोविंद परधान मंतरी नरेन मोदी गर्य मंतरी अमिश्या सहित तमाम बीजेपी के वरष्ट निताओं उने शद्धांजली दी है आज एक युग का अंत हुआ मंद्यप्रदेश के अंदर एक राजनीतिक प्रोहा राजनीती के संत जरोंने अपना पूरा जीवन निस्कलंक और बेदाग जिया माननी जोशी जी ऐसे व्यक्ती थे जिन पर कभी कोई छीटा काजल की कोथरी से जो बेदाग निकलके आए मद्यप्रदेश के विकास की लड़ाई लड़ी गरीब की बात की कमजोर की बात की आज ऐसा व्यक्ती हमारे बीच में मन बहुत जवित है आहत है मैं उनके चरणों में अपनी बिनम्र से धान जली देता हूँ मद्यप्रदेश के पूर सीम और भाजपा के राष्टी उपाद्यक्ष शिवरास सिंग चोहन ने कैलाज जोशी के निधन पर ट्विट कर शोग जताया उनके चरणों में कोटी कोटी प्रणाम विनम्र शद्धान जली मद्यप्रदेश के राजपाल लाजजी टंडन मुखमंत्री कमलनाथ 36 के मुखमंत्री भूपेश बगेल ने पूर्व सीम के लाज जोशी के निधन पर दुख जताया है उन्होंने ट्विट कर कहा है कि मैं इश्वर से उनकी आत्मा की शांती हेतू प्रास्ना करता हूँ इश्वर शोका कुल परिवार को जिद्धुख सेहने की शक्ती दे कहे जाते हैं संट थे जोशी जी जैसा रख्टितु सदियों में पैता होता है आज वो सिद्धे स्रीमान केलाज जोशी जी हमारे बीच नहीं रहे सिद्धे जोशी जी का पूरा जीवन है भारत माता की चर्णों की सेवा करते हैं बीता कॉंग्रिस निता केके मिश्दा ने कहा कि मद्दपरदेश की राजनीती क्षितिश के वास्तिविक रूप से इमानदार मुल्दों के पोशक आदर्श वादी चरित्र सादिकी के परतीक राजनीता वा संत परविर्टी की परतीमूर्ती पूर मुख्पंत्री केलाई जोशी का असमा एक निदन एक जुक का अंत है विनम रुनमन ईश्वर उन्हें अपने चरणों में इस्थान दे केलाई जोशी जी का जाना हम सब के लिए व्यक्तिका च्छती है वो एक ऐसे राजनीता थे जिन्होंने मद्धिपदेश के विकास में और राजनीती में शुचिता को इस्थापित करने में बड़ा योगदान दिया केलाई जोशी जी ने भारती जन्हता पार्टी के कारिकरता के रूप में भारती जन्हता पार्टी के नेता के रूप में विधायक के रूप में जन्प्रतिनीजी के रूप में सांसत के रूप में मंत्री के रूप में मुख्य मंत्री के रूप में निश्यत रूफ से अविस्मर्णी एक कारे किया उन्होंने लंबे समय तक विधान सभा में रहकर मर्द्य प्रदेश की राजनीती को नई दिशा दी वो भुपाल से सांसद भी रहे और उसके साथ साथ वो मुक्ही मंत्री भी रहे निश्यत रूफ से उनका जाना केवल भार की जनता पार्टी के लिए च्छती नहीं है बलकि मद्य प्रदेश की राजनीती के लिए बड़ी च्छती है महाराश्ट्र के मसले पर सुप्रीम कोर्ट का अभार जदाया कि उसने मामले की तुरंग सुनवाई की कोट के रुख से फन्विस सरकार को फ्लो टेस्ट के लिए फिलहाल समय मिल गया है सुप्रीम कोट ने इस केस में सभी पक्षों यानि केंदर सरकार, महाराश्ट्र सरकार, मुख्यमंत्री देविन फन्विस और टिप्टी सीम अधीद पवार को नोतिस जारी किया है साथ ही कोट ने राजपाल को फन्विस की तरफ से मिले लेटर ओफ सपोर्ट और उनका आदेश मागा है शीश कोट ने फिलहाल फोरी तौर पर बहुमत परिक्षन पर कोई फैसला नहीं दिया कोट ने सॉलिसिटर जनरल मुकुल रोटकी से कहा कि वे राजपाल का आदेश और फन्विस की तरफ से दिये गए समर्थन पत्र की कॉपी कोट में पेश करें सॉप्रीम कोट ने ये आदेश शिव सेना, एन्सीपी और कॉंग्रेस की महाराष्टर के सीम देविन फन्विस और डिप्टी सीम अधीत पवार के शपत ग्रहन को चुनौकी देने वाली याजिका पर सुनवाई करते हुए दिया सॉप्रीम कोट का शनिवार को आई आदेश पर गौर करें तो साफ होता है कि इससे देविन फन्विस सरकार को महलत मिल गई है और उसे आकड़ा जुटाने का मौका मिल गया है अगर सुप्रीम कोट फॉरंट फ्लो टेस्ट का आदेश देता तो 15 सरकार को हर कदम तुरंट में उठाना पड़ता अब वह इस कवायत से बज़ गई है वहीं सुप्रीम कोट के रुख से शिवसेना एंसीपी कॉंग्रिस को भी रहत मिली है तभी तो कोट की सुनवाई खत्म होने के बाद माराश्ट सरकार के नेता अशोक चुवान ने कहा मैं सुप्रीम कोट का आभारी हूँ कि उन्होंने रविवार को पेटीशन सुना तीनों राजनीतिक दलोग भारतिय राश्टिय कॉंग्रिस शिवसेना और राश्ट्रबादी कॉंग्रिस पाची उनके पेटीशन को और अदालत ने सरकार को मुक्यबंत्री और सब को नोटिस देते हुए ये आदेश दिया है कि कल कक जो लेटर ओज सपोर्ट देविंदर पड़नवीश ची ने और अजीत पवार जी ने गवरनर महाराश्ट्र को दिया था जिसके आधार पर उन्होंने उन्हें सरकार बनाने को निमंत्रन दिया है उसे अदालत के सामने कल साड़े दस वजे पीश किया जाए महाराश्ट विधान सबाचिनों में बीजेपी की प्रभारी और राश्ट्री महामंत्री सरोच पांडे ने शिव सेना पनिशाना साथा उन्होंने कहा कि शिव सेना ने जना देश का सम्मान ने किया उन्होंने कहा मुखमंती फंडवी से समय पर बहुमत साबित कर देंगे बीजेपी की राश्ट्रे महामंत्री सरोच पांडे ने कहा चुनाव परिणाम आने के बाद शिव सेना ने जो दावे किये विग गलत है प्रदेश प्रभारी होने के नाते मैं ये कह सकती हूँ कि मेरे सामने कभी ऐसे मुद्दे पर चर्चा नहीं हुई शिव सेना ने मुखमंत्री पत को लेकर राजनीती की महाराश्ट में सरकार गठन पर सरोच पांडे ने कहा कि ये जनादेश का सम्मान है जब चुनाव में गए तो शिव सेना के साथ चुनाव लड़े लेकिन उन्होंने जनादेश का सम्मान नहीं किया लोग तंत्र में ये आवश्यक था कि वहां सरकार बने और दृत गती से काम करें भाजपा ने वहां सरकार बनाई है और अजीद पवार वहां उपमुख मंत्री बने है और जल्ध ही हम सदन में बहुमत सिथ करेंगे हम जब चुनाव में जा रहे थे तो गठन बंधन में हम जिनके साथ में गए उन्होंने जनादेश का सम्मान नहीं किया लोग तंत्र में यह आवश्यक था कि सरकार बने और सरकार वहां पर दुरुत कती से कारी करे भारती जन्ता पार्टी ने वहां पर सरकार बनाई है हमारे मुख्य मंत्री बने है उपमुख्य मंत्री न्सीपी से बने है और हम सदन में अपना बहुमत साबित करेंगे तो कैड़ित को NCC Day की बहुत बहुत शुब काम नहीं देता हूँ क्योंकि मैं भी आपकी ही तरहा कैड़ित रहा हूँ और मन से आज भी अपने आपको कैड़ित मानता हूँ आम तोर पर हमारी युवापीरी को Friendship Day बराबर याद रहता है लेकिन बहुत लोग हैं जिनको NCC Day भी उतना ही याद रहता है उन्होंने कहा साथ दिसंबर को Armed Forces Day मनाया जाता है ये वो दिन है जब हम अपने वीज जैनिकों को उनके पराकरम को उनके बलिदान को याद तो करते हैं आईए इस अफसर पर हम अपने Armed Forces के अगमे साहस, शौरे और समर्पन भाव के प्रती कृत्यक गिता व्यक्त करें और वीज जैनिकों का इस्मरण करें पियम ने कहा देश में शांती एकता और सज़भावना के मूल सर्वोपरी हैं राम मंदिर पर जब फैसला आया तो पूरे देश दे उसे दिल खोल कर गले लगाया पूरी सहजिता और शांती के साथ स्विकार किया मेरे प्यारे देशवासियों हम सभी देशवासियों को यह कभी भी नहीं भूलना चाहिए कि साथ दिसंबर को आम फोर्सिस फ्लैक डे बनाया जाता है यह वो दिन है जब हम अपने वीर सैनिकों को उनके पराकरम को उनके बलिदान को याद तो करते ही हैं लेकिन योगदान भी करते हैं सिर्फ सम्मान का भाव इतने से बात चलती नहीं है सहभाग भी जरूरी होता है और साथ दिसंबर को हर नागरिप को आगे आना चाहिए हर एक के पास उस दिन आम फोर्सिस का फ्लैक होना ही चाहिए और हर किसी का योगदान भी होना चाहिए आईए इस अवसर पर हम अपनी आम फोर्सिस के अदम में साहस शाउरिय और समर्परन भाव के प्रती कृतग्यता व्यक्त करें और वीर सहिदिकों का समर्ण करें प्रधान मंत्री मोधी ने कहा हम भी सिर्फ अपने आजपास के इलाके के प्लास्टिक के कच्रे से मुक्त करने का संकल्प कर लें सिर्फ प्लास्टिक मुक्त भारत पूरी दुनिया के लिए एक नई मिसाल पेश कर सकता है पीएम मोदी का इस खास रेडियो प्रोग्राम का यह उन्सक्वा संस्क्रंट था महाराष्ट के राजनेति घड़ना करम पर मद्धर प्रदेश के थेल और युवा कल्यान मंत्री जीतू पड़वारी ने कहा कि प्रधान मंत्री मोदी में सत्ता की हवस कूट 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 कर भरी है महाराष्ट में सत्ता की हवस ने लोक तंद्र कूट कलंकी किया है महराश्ट में भाजपा और NCP सरकार बनाए जाने पर कमनला सरकार के मंतरी जीतू पटवारी ने कहा परिष्टितियां सर्विदे थे जनादेश बीजेपी और शिफ सेना को मिला था कॉंग्रेश ने जनादेश का सम्मान किया तीनों पार्टियें सरकार बनाने पर बात कर रही थी लेकिन भाजपा और नरेंदर मोदी में सत्ता की हवस कुट कुट कर भरी है तत्ता की हवस ने लोक तंत्र को कलंकित किया नदी नियास अध्यक्ष कम्प्यूटर बाबा ने अवैद उत्खनन को लेकर एक बार फिर खनन माथियाओं को चेताबनी देते हुए का कि किसी भी सूरत में नर्मदा नदीव में अवैद उत्खननन नहीं करने दिया जाएगा नदी किनारे पेर पोधे लगाए जाएंगे कम्प्यूटर बाबा ने पूर मुख्वंती शिवरासिंग चौहान पर निशाना साथ तेवेका कि सबसे ज्यादा रेत का अवैद उत्खनन बुधनी में 15 सालों में हुआ है शिवरासिंग को शर्मानी चाहिए नर्मदा नदी के किनारे हो रहे अवैद रेत के उत्खनन को लेकर नदी नयास के अध्यश कंपीटर बाबा का अनिश्चित कालें धरना शुरू हो गया है अवैद रेत खनन रोकने नर्मदा की सफाई पौधे लगाने के देश से कंपीटर बाबा ने बड़ी संख्या में साथों के साथ बुधनी विधान सभथ शेतर कैंसर गड़ नर्मदा तक ये शेतर पर अपना बेर अडाल दिया है संपीटर बाबा ने कहा कि रेत माफियाओं को लगता है अब भी शिवराज की सरकार है और रेत उत्खनन कर सकते हैं सबसे ज्यादा रेत उत्खनन बुधनी में पूर्वमुक्रमंत्वी शिवराज की सरकार में ही हुआ है ये कमलनाथ की सरकार है नर्मदा को बचाने संदेश देंगे और किसी भी सीरत में नर्मदा से अवैद खनन नहीं होने देंगे पीटर बाबा ने रेत माफियाओं को सितावनी देते हुए कहा कि यह शिवराज की नहीं कमलनाथ की सरकार है भरोसा छोड़ दें 15 साल खूब आनन लिया अब बाबा लोग अवैद खनन नहीं होने देंगे शिवराज सिंग को शर्मानी चाहिए 15 साल में इन्होंने मा नर्म दाखिनारे अनिस्टित काल तक बैठेंगे फिलाल वक्त फोचला छोटे से ब्रेक का ब्रेक के वाल सिराजी रोंगे आप देखती रही दखल नहीं हुए संगीत की स्वा लहरीयों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के लिख्णों से नकसलवातियों के गढ़तं जोपडि से मेलो तक थेलों से मेलो तक पकडंडियों से सड़कों तक गाउN से शहरों तक व्यापार से उद्आधिोगों तक राजडीती से उठ नीतित तक आप क्या है विर्ट के बाद आपका स्वागत है रुख करते हैं अगी खबर की ओर मध्य प्रदेश सरकार के P.W.D. मंत्री सर्जन सिंग वर्मा ने उन तभी लोगों का सुक्री आदा किया जो किसी न किसी रूप में हनी ट्रैप मामले का खुलासा कर रहे हैं वर्मा ने कहा अब तो सबूतों के साथ नेताओं और अधिकारियों के किसे सामने आ रहे हैं हानी ट्रैप मामले में रोज हो रहे खुलासों को लेकर P.W.D. मंत्री सर्जन सिंग वर्मा ने कहा जो लोग इस तरह के मामलों में फसे हुए हैं समाज के अंदर मध्य प्रदेश के वातावरन को दूशित करते हैं उन लोगों के खिलाफ यदि कोई सबूत सामने आ रहा है तो प्रशाशन और सरकार को इसका संग्यान लेना चाहिए जिनकी कॉलर सफेद थी अब काली हो रही है ऐसे कई अधिकारी हैं जिन्होंने इस प्रदेश का खूब शोशन किया करोणों अर्बों रुपे कबाए उन लोगों की हानी ट्रेप में संलिप्ता है ऐसे लोगों का खुलासा करने वाले ब्यक्ति और संसा का धन्यवाद लेकिन काली हो गई कई ऐसे अधिगारी जिन्होंने इस प्रदेश का खूब शोशन किया करोणों अर्ब रुपे कमा है वो लोग इस कार्ण के अंदर उनकी संलिप्तिता है और उस ती को धन्यवाद उस अंस्ता को धन्यवाद जिसने इस बात का खुला साथ मद्यप्रदे मद्यप्रदेश सरकार की वन मित्र योजना की अंतरगत दिये जाने वारे टैबलेट की खरीदी में भरष्टा चार का मामला सामने आया है लगना दौन जन्पद पंचायद में खरीदे गए टैबलेट का बिल उसकी कीमत से ज्यादा जमा किया गया कमिशन के खेल में भरष चार का मामला सामने आया है लगना दौन जन्पद पंचायद की 108 ग्राम पंचायदों में वनादिकार पट्टा के लिए टैबलेट खरीदी के लिए शाषन के द्वारा प्रतेख पंचायद को 15,000 की राशी स्विक्रिप की गए थी जिसमें पंचायद सचेव खुले बाजा पंचायदों में जाकर इन टैबलेट की खरीदी करने के लिए सोतंत्र था परंदू कमीशन की खेल में घर बैठे माल उपलब्त करा दिया बताया जाता है कि लिनोफो कंपनी के जिस टैबलेट की खरीदी बल्क में की गई है उसकी बाजारी कीमत 11,665 है जबकि पंचायदों में जो बिल लगाया गया है वह 14,995 है मगर इस हिसाब से भुक्तान कर दिया जाता है तो 10 लाग से ज्यादा का अतरिक्त भुक्तान करना पड़ेगा इस तरह के आरोप पत्यरोप तो लगते रहते हैं जब उनको इसपस्ट कर दिया गया है कि आप अपने मंद से जो जो भी पंचायतों में आपको अपने हिसाब से दुकान और उस जहां से देना है आप क्राय कर लें तो उसके लिए फिलेंट कर रहा है मैं पत्रवी जारी कि ने पने मार्केट में जो भी दूपाने है इतनी दूपाने है से आपको पसंद ऑपने से अप ले सकते हैं तो अक्टूबर को लागू की गई इस योजना के बाद लगतार अफसर शाही एवं सफेद पोश लोगों ने कमीशन का खेल रहा था जिले की पांचो जनपत पंचायतों की 330 ग्राम पंचायतों में टैबलेट वित्रित कर दिया गया है और अब पंचायस सचिवों को फोन पर इन व्यापारियों के द्वारा भुक्तान की जाने का दवा बनाया जा रहा है जबकि अधिकार जो सचिवों ने ये बताया कि अनावश्यक रूप से ये टैबलेट हमें दे दिया गया है जबकि हम खुले वाजार में खरीजी करते तो शासिन का लगभा तीन हजार रुपे हर पंचाय के खाते में सुरफशित होता 36 गड़ के नकसल प्रवाविच सुकमा जिले में पुलिस और नकसलियों के बीच मुडवेड में एक नकसली मारा गया है घटना इस थर से बर्दी धाई नकसली का शब और हत्यार बरामत किये गए है मुडवेड सुकमा के मुलेर के माडो पारा में हुई है फुल बगड़ी थाना के मरो पारा के जंगल में नकसलियों के जमावड़ी की सुचना फोर्स को मिली थी इसी सुचना के आदार पर सर्चिंग पार्टी ने जंगल को घरना शुरू किया पुलिस जवानों को अपनी और आता देख नक्सलियों ने जंगल के अंदर से गोलियां परसाना शुरू कर दी जवावी कारवाई में जवानों की फाइरिंग में एक नक्सली घेर हो गया मारा गया नक्सली प्लाटून का सदर से था उसके पास से पिश्टल और एक मोटो रोला वायले सेट बरामत किया गया है ये नक्सली वर्दी पहने हुए था मुटबेड के बाद जंगल में जवानों का सर्चिंग अभ्यान चल रहा है बगड़ी लाके और गादी राश इलाके में सर्चिंग के लिए निकली थी मुटबेड के पश्चाद जब लाके के सर्चिंग की रही तो एक मेल नक्सल डेड़ बाड़ी वहां से बरामत कीगी साथ में एक पिस्टल कंट्री मेंट पिस्टल और मोटोला का जो वायरलेस कम्निकेशन सेट होता है वो भी मौके से बरामत कीगी इस मुटबेड में पुलिस पार्टी को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुचा है बताये जा रहा है कि नक्सली अभी भी मडो पारा के जंगल में छिपे हुए है फोर्स आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है ताकि नक्सली को वहां से खदिड़ा जा के बस्तर में तेज़ी के साथ चलाए जा रहा है नक्सली विरोदी अभीयान की वज़ा से यहां नक्सली पूरी तरह से बैक फुट पर आ चुके है नक्सल संगिठन की कमर तूट रही है और कई नक्सली कमांडरों ने आत्मसमरपन कर दिया है इस घटना के बाद सुकमा एस पी के समक्ष दो महिला नक्सली विरो ने भी आत्मसमरपन किया है संत हिर्दाराम नगर में आए दिन हो रही चोरियों से लोग परिशान हो रहे है दो अग्याद चोर दिन धाड़े घर के बाहर से एक नई गाड़ी का ताला तोड़ कर ले गए चोरि की वादाद घर में लगे सिसी टीवी कैमरे में कैद हो गई गये राज़ानी बोपाल में चोरि की गटनाय रुकने का नाम नहीं ले रही है संत हिर्दाराम नगर में दो अग्याद चोरों ने वन्ट्री हिल सिस्टिस सदा भार भवन के एक मकान के बाहर से गाड़ी का ताला तोड़कर नई बाइक पर हाथ साफ कर दिया बताय जा रहा है एक महीने पहले ये बाइक खरी दी गए थी जिसका अभी नमबर भी नहीं आये था पुलिस की लापरवाई के चलते चोरों के होसले इतने बुलंद हैं कि वो दिन धाड़े इस तरह की वारदातों को अंजाम दे रहे हैं चोरी की घटना घर के पास लगे सीसी टीवी केमरे में कैद हो गई है जिसके आधार पर पुलिस चोरों की तलाश कर रही है मुख्यमंती पद की शपत लेने के पहले देराद देवेंद फंडवीज ने मा बगला मुख्य की आरादना की मध्यप्रदेश के नलखेडा से बगला मुख्य पितामरा शक्ति पीट के पंड़ितों ने फंडवीज की अनुष्चान को हवन के साथ पूर करवाया और उसके बाद देवेंद फंडवीज ने महाराश्ट के मुख्यमंती के रूप में दूसी वार्चा पतली महाराश्ट में चल रही राजनेती घमासान के बीच देवेंद फंडवीज बहुत शांत नजर आए फंडवीज इस दोरान माब बगला मुख्य पितामरा माई की सेवा में लगे रहे महाराश्ट के उलजी हुई राजनीती के बीच कल अचानक मध्यप्रदेश के नलखेडा से पंड़ितों को मुंबई बुलाए गया उसके बाद देर राद देवेंद फंडवीज के निवास पर माब बगला मुख्य का अनुष्ठान शुरू किया गया पितामरा माई के अनुष्ठान के साध जियों जियों हवन की समिधा अगनिमान हो रही थी वैसे वैसे देवेंद फंडवीज अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहे थे देवेंद फन्विस के निवास पर हुए अनुष्ठान के बाद मा बगला मुखी की आरती हुए देवेंद फन्विस के मित्र और परिवार की मा बगला मुखी में असीम आस्था है यही वज़ा है कि परिशानी के इस दौर में फंडविस ने एक परिशान करने वली रात को मा का अनुष्ठान किया और उसके बाद सुभा एक बार फिर महराश्ट के मुख्रमंत्री के रूप में शपत ली फंडविस के करीवी लोग बताते हैं इस अनुष्ठान और मा की कृपा ही है कि वे विशम परिस्थिती में भी शान्त रहते हैं और मा की कृपा से वे बहुमत सावित करने में भी सफल होंगे इस बुलेटन में फिलाले इतना ही आप देखते हैं यह दखल लिए दखल आपके हक में आप देख रहे हैं दखल लिए